अधिया की रसोई में हबका स्वागत करती हूं आज हम लोग बनाने जा रहे हैं मूग दाल के बड़े या पकोड़े तो चलिए हम लोग बनाते हैं मूग दाल के पकोड़े मूग के दाल को मूग ने तीम चार घंटे के लिए भिगो दिया तक मूग दो हम लोग पीशने के लिए तयार कर लिया है और अब इसको मिक्सिम में ढाल पीश लेंगे थोड़ा सा पानी पी एड कर देंगे जिसे की अच्छी तरसे पिश जाए तो आप चलिए इसको पीस लेते हैं डाल हम लोगों ने पीस ली है अब इसमें हम लोग मसाले एड करते हैं तो चली सबसे पहले हम लोग स्वादा अनुसार नमक डाल देते हैं जाल मेर्ची दाल देते हैं कि सवादा अनुसार कि बहुत कम भी नहीं डालनी कि चप्त पते से वहने चाहिए और थोड़ लिए अच्छी होती है, हम लोगों ने, उसके बाद ये इसाबत हैं थोड़ा दरदरा कर दिया था ये भी अच्छा लगता है, बढ़ों में तो ये डाल दिया, हम लोगों ने, इसके बाद ये हरी मिर्ची काटके रखी है, ये हम स्वाद के नुचाए रएड कर लेंगे अध्रप ने गिस के रखियों ये साफ करके ये अपने स्वाद के नुशार डालेंगे अब ये अध्रे प्याज हम लोग ने दोके और साफ करके बारी काट लिए इस बहुत अच्छा स्वाद आता है बड़ों में और ये ऑप्शनल है किसी को अगर प्याज नहीं पसंद है तो ना डाले और ये धनिया साफ करके रखा हुआ था ये और काटके रखा हुआ है ये हम स्वाद बहुत ही अच्छा हो जाता है तो हम लोग अक्सर डालते हैं तो मैं डाल रही हूँ तो ये अपने स्वाद के नुसार डालती जिए और ये सब डालने के बाद हम लोग इसको मिला लेते हैं कि देखे रंग भी कितना कलर्फुल आ रहा है मसाले हम लोग थोड़ा सा इसका मसाला चकलेंगे अकर कोई आपको मपकाम लगे तो आप और डाल सकते हैं वें स्पाड़ अ uk गरमस्टृ आप तेल गरम हो चुका है और एक पकोड़ना ना के हम देख लेते हैं कि सई गरमुआ या नि दो और करने देते हैं मेरे साप से तो गरमों गया बहुत तेज गरम में डालेंगे तो उपर से तो पक जाएंगे लेकिन अंदर से कच्छे रहे जाएंगे इसलिए मध्यमांची सही है तहम इसमें पफ़ोड़े डांगते हैं और जिस साइज के आपको पसंद हों किसी को बड़े-बड़े पसंद होते हैं किसी फोटे पसंद होते हैं में कुम्मीडियम से बना रही हूं तो भ दाल दीजिए आप रोग दीड़े आज पे इसको अपने देएंगे अंदर तक भी सिख जाएंगे पुर्पुरे से भी हो जाएंगे देखे गूमने लग गए है और उपर भी आगए है बहुत ज्यादा दाल को कठी नहीं रखना चीए नहीं बहुत पत्ली रखना चीए बहुत कठी रखेंगे तो बड़े अंदर से बहुत सक्षक्त होंगे और खाने में मजा नहीं आएगा और बहुत धीली होगी तो अंदर से भी कच्चे कच्चे रहने का डर रहे हैं अच्छे से नहीं बनेंगे अब यह बड़े सुनहरे हो गए है इसका मतलब है कि अच्छे तर से तलीज गए है तो अब हम इनको तेल जार जार के निकाल लेते हैं और देखे कितने सुन्दर लग रहे हैं इसमें मेथी का और धनिय का जो भी डाला उसे गिरेन ग्रीन कलर भी अच्छा लग रहा है और बहुती सुन्दर लग रहे हैं और स्वादिष्ट भी होंगे ही इस तरह से अब लोगों ने यह बड़े बनाए हैं देखे यह बड़े रते वार आ रहा है तो सब को हैपी हो ली